हेलो फ्रेंड्स, Anoothie में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे आम से केक। तो मैंगो मैंने लिया है, केसरी मैंगो है। तो ये जो मैंगो होता है बहुत मीठा होता है, इसका कलर भी बहुत डार्क होता है। तो आप कोशिश ये करिएगा कि मीठा आम लीजिए और ऐसे डार्क कलर वाला लेंगे, चाहे आप अल्फांसो लीजिए या जो भी लीजिए, और उसमें रेशे ना हो आम में, रेशे वाला आम ना हो, जिसमें पल्प ज़्यादा हो, गुठली छोटी हो, गूदा ज़्यादा हो और मीठा हो और डार्क कलर का हो, तो वो आम मीठे होते हैं। तो इस तरह से मैंने ये लिया है आम। ये मैंने आधी कटोरी आम हुआ है पल्प। इसको मैं बहुत इजी केक है, मेरे केक आपको मैंने पहले भी दिखाए हैं, सब मैं मिक्सी में ही बना लेती हूँ और बहुत अच्छे बनते हैं, कोई ऐसा प्रॉब्लम कभी केक में होता नहीं है। तो मैंने आधा कटोरी ये आम का पल्प डाला है और आधी कटोरी ही मैंने कप चीनी डाली है, क्योंकि आम मीठा बहुत है इसलिए मैंने चीनी कम डाली है। और इसमें मैं थोड़ा सा डालूंगी करीब आधा कप दही। दही खट्टा नहीं है बिल्कुल भी, दही बिल्कुल फ्रेश है। तो ये दही मैं डालूंगी आधा कप, और इसमें मैं आधा कप ही डालूंगी रिफाइंड ऑयल। देखिए मैं नाप कर आपको दिखाती हूँ, ये देखिए बिल्कुल आधा कप है। तो ये मैंने रिफाइंड ऑयल लिया है, ये भी मैंने आधा कप ही डाला है। और इन सब चीज़ों को मैं मिक्सी में बहुत अच्छे से तब तक चला लूँगी जब तक ये बिल्कुल एक सार ना हो जाए, एकदम क्रीमी क्रीमी एक सार ना हो जाए। देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल एक सार ये हो गया है, कितना बढ़िया एकदम कलर इसका आया है। अब मैं इसमें डालूंगी एक कप सूजी। एक कप सूजी है, आप यहाँ मोटी बारीक जैसी भी सूजी है डालिए, क्योंकि इसमें ये पिस जाएगी अच्छे से। और इसमें मैं डालूंगी आधा कप मिल्क पाउडर, और इसको भी मैं अच्छे से इसको चला लूंगी। लेकिन उसके पहले मैं इसमें डालूंगी आप वन फोर्थ कप दूध। सिर्फ वन फोर्थ कप दूध डाला है मैंने। और अब मैं इसको पूरे बैटर को अच्छे से मिक्सी में फिर से चला लूंगी।
देखिए मैं इसको हाथ से मिक्स कर रही हूँ, इसमें बिल्कुल भी लम्ब्स नहीं रहेंगे। मेरा केक बहुत इजीली बनता है, इसमें कोई ज़्यादा हैजल्स नहीं होते हैं। ये देखिए, अब मैं इसको दोबारा से मिक्सी में फिर से पीस लूँगी, तो उससे क्या होगा कि सूजी और बारीक हो जाएगी और चीनी जो भी बची होगी वो अच्छे से इसमें और पिस जाएगी। देखिए फ्रेंड्स, इसमें मैंने एक कप सूजी डाली है और ये देखिए ये कितना अच्छे से पिस गई है। और ये देखिए अभी भी कितनी अच्छी इसकी कंसिस्टेंसी है। लेकिन इसको मैं अभी दस मिनट ढक के ऐसे ही रख दूंगी। देखिए फ्रेंड्स, दस मिनट हो गए हैं, सूजी फूल गई है। देखिए अब उस समय फ्लोइंग था ना, अब देखिए फ्लोइंग नहीं है, है ना। अब मैं इस स्टेज पर इसमें डालूंगी मैदा। जब हम मैदा डालते हैं, मैदा मैं आधा कप डाल रही हूँ, मैदा मैं डाल रही हूँ, तो इसमें हम बहुत ज़्यादा इसको नहीं चलाते हैं, नहीं तो केक बहुत fluffy नहीं बनता है, स्पॉन्जी नहीं बनता है और हार्ड होने लगता है, फूलता भी नहीं है कई दफ़े। तो हम इसको बस इस तरह से इसी में हम ऐसे मिला देंगे मैदे को, ये देखिए इस तरह से। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ डेढ़ चम्मच बेकिंग पाउडर और आधा चाय का चम्मच खाने वाला मीठा सोडा, ये इसमें मैंने डाल दिया है। और इसमें मैं थोड़ा सा दूध ऐड कर रही हूँ। वन फोर्थ कप मैंने उस समय डाला था, अभी मैं इसमें तकरीबन एक टेबलस्पून दूध डाला है मैंने इसमें। और ये इसमें अच्छे से मैं इसको पूरे को मिक्स कर दूंगी। देखिए फ्रेंड्स, इसमें मैं मैंगो एसेंस डाल रही हूँ, क्योंकि मेरे को पाइनएप्पल एसेंस बहुत ज़्यादा पसंद है, तो मैंने इसमें थोड़ा सा पाइनएप्पल एसेंस की दो चार बूंदें डाल दी हैं। और मैंने राइप मैंगो एसेंस मैंने थोड़ा सा डाला है इसमें। और देखिए ये फूलने लगा है, है ना। ये देखिए कितना अच्छे से ये पूरा फूलने लगा है। अब हम इसको बेक करने के लिए डिश में पलटेंगे। ये मेरी डिश है, इसमें मैंने ग्रीस कर दिया है, पार्चमेंट पेपर मैंने लगा दिया है और इसको मैंने ऑयल कर दिया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ी सी टूटी फ्रूटी, रेड कलर की, पूरी नहीं डाली है। इसको मैं अच्छे से इसको मिक्स कर दूंगी इसमें। और अब मैं इसको इसमें पोर कर दूंगी। देखिए फ्रेंड्स, इसको मैं थोड़ा सा टैप कर लूँगी।
और इसमें मैं थोड़ी सी टूटी फ्रूटी ऊपर से डाल दूंगी इस तरह से। ग्रीन टूटी फ्रूटी भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। और इसमें मैं थोड़े से कतरन डालूंगी, बादाम, पिस्ता और काजू की। ये ऑप्शनल है, आप डालना चाहते हैं तो डालिए, आप नहीं डालना चाहते हैं तो मत डालिए, पर ये बहुत ही अच्छा लगता है इसमें, इसलिए मैंने इसमें ये डाली है इस तरह से। और अब मैं पहले से मैंने एक गैस के ऊपर भगोना रखा हुआ है, उसमें मैं इसको रख दूंगी। करीब दस बारह मिनट पहले मैंने वो गर्म होने के लिए रख दिया था, उसमें ही मैं ये रख दूंगी और लो फ्लेम पर, धीमी आंच पर इसको मैं बेक करूंगी। कम से कम इसको पच्चीस मिनट लगेंगे, बीस से पच्चीस मिनट होने में। तो मैं इसको रख कर आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये मैं इसमें रख रही हूँ। ये मैंने बिल्कुल इसमें रख दिया है सीधा इस तरह से। और अब मैं इसको इससे कवर कर दूंगी। और ये सिम पर ही है, इसको मैं सिम पर दस मिनट पहले, मैंने बारह मिनट पहले रख दिया था सिम पर। ये गर्म हो गया है अच्छा खासा। इसमें मैंने नीचे नमक नहीं डाला है। आप चाहें तो इसमें नमक की लेयर भगोने में नीचे डाल करके, जैसे पे हम करते हैं बेक, आप वैसे कर सकते हैं। और इसको मैं सिम के ऊपर बीस से पच्चीस मिनट तक रखूँगी, उसके बाद मैं चेक करूँगी। फ्रेंड्स, इसको मैंने अभी सिम के ऊपर रखा था, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा था कि ये मेरे को थोड़ा धीमी लग रही थी फ्लेम, तो मैंने इसको फ्लेम को थोड़ा सा लो से लो मीडियम कर दिया है। मीडियम पे नहीं किया है, लो मीडियम पे किया है। तो आप ये देख लीजिएगा, आपका भगोना भारी तली का है तो आप फ्लेम को थोड़ा सा मीडियम कर सकते हैं। तली अगर हल्की है तो आप उसको लो भी कर सकते हैं। तो ये फ्लेम के ऊपर, बर्तन के हैवीनेस के ऊपर इसके जो टेम्परेचर है वो बहुत अलग अलग हो जाता है और उसका टाइम भी अलग अलग हो सकता है बेक होने का। तो आप इसको थोड़ा ध्यान रखिएगा कि अगर हैवी बॉटम वाला आप बर्तन रख रहे हैं तो और उसमें आपने नमक भी डाला है साथ में, तो वो थोड़ा सा हैवी हो जाएगा, उसको टाइम लगेगा। तो आप उसकी फ्लेम को लो मीडियम या मीडियम पे कर सकते हैं। तो आप ये ध्यान रखिएगा और देख करके इसको करिएगा कि वेरी करता है ये अलग अलग फ्लेम और बर्तन के ऊपर।
देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको पच्चीस मिनट पे खोलकर देखा था तो केक नहीं हुआ था, साइड से हो गया था लेकिन सेंटर से नहीं हुआ था। तो मैंने इसको लो मीडियम के ऊपर मैंने इसको और रखा और अभी पैंतीस मिनट्स हो चुके हैं, छत्तीस मिनट हो गए हैं बात करते करते भी हमको। और मैं इधर आई हूँ तो मैं इसको अब चेक करके देखती हूँ। छत्तीस से सैंतीस मिनट हुए हैं। तो अब मैं चेक करके आपके सामने टूथपिक डालूंगी। तो मैं आपके सामने चेक करती हूँ केक। देखिए बिल्कुल क्लीन निकल रहा है, केक हो गया है, सब तरफ से मैंने देखा है। ये देखिए केक बहुत बढ़िया बन गया है बिल्कुल। और अब मैं इसको इसमें से बाहर निकाल लेती हूँ केक को। देखिए फ्रेंड्स, मैंने केक को भगोने में से निकाल लिया है। ये बहुत गर्म है, अभी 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 निकाला है, ये बहुत गर्म है। इसको मैं अभी रूम टेम्परेचर पर आने तक ठंडा करूंगी। जब ये रूम टेम्परेचर पर आ जाएगा या छूने लायक हो जाएगा, अभी तो हम इसको केक टिन को भी टच नहीं कर सकते, इतना गर्म है। तो हम इसको अभी रखेंगे, थोड़ा सा ये छूने लायक हो जाएगा, फिर मैं इसको डिमोल्ड करके आपको दिखाऊंगी। देखिए फ्रेंड्स, ये अभी छूने लायक हो गया है, अभी रूम टेम्परेचर पर नहीं आया है, लेकिन मैं आपको दिखा रही हूँ इसको मैं। देखिए पार्चमेंट पेपर को जब हम लगाते हैं तो इसको अच्छे से ग्रीस कर लीजिए। पार्चमेंट पेपर क्यों लगाते हैं? एक तो इसको डिमोल्ड करना देखिए कितना आसान हो जाता है। अब मैं इसको एक तरफ कर दूंगी। देखिए इसको मेरे को डिमोल्ड करना कितना इजी हो गया केक को, है ना। और अब मैं इसको <clears throat> आपको कलर देखिए कितना अच्छा आया है केक का, बिल्कुल येलो कलर आया है। और इसमें बिल्कुल भी मैंने कलर नहीं डाला है। आपको अगर लगता है आपके आम थोड़ा सफ़ेदी लिए हुए है या बिल्कुल डार्क येलो नहीं है, तो आप थोड़ी सी उसमें दूध जो आप ऐड करते हैं ना केक में, तो आप थोड़ी सी उसमें केसर घोल लीजिए या येलो रंग एक ड्रॉप उसमें डाल लीजिए और आप वो फिर इस तरह से कर सकते हैं। मैं इसको इस तरह से अभी ऐसे डीमोल्ड कर लेती हूँ। धीरे से मैं ये पेपर उतार दूंगी, पार्चमेंट पेपर। इस तरह से देखिए ये मैंने केक को ऐसे निकाल लिया है। अभी इतना हो गया है कि ये पकड़ने लायक हो गया है। और मैं आपको केक दिखा रही हूँ कितना बढ़िया केक बना है ये। देखिए फ्रेंड्स, अब हम इसमें क्या करेंगे, ये लिया मैंने फ्रूटी, हम सब पीते हैं। आपको फ्रूटी नहीं मिलती है, आप एप्पल जूस ले सकते हैं, आप ये एप्पल जूस नहीं मैंगो जूस ले सकते हैं, सॉरी। और आप इस मैंगो जूस को आप इस तरह से इस पे पोर कर दीजिए थोड़ा थोड़ा।
केक को moist करने के लिए बहुत ही स्पॉन्जी केक बना है। आपको मैं ऐसे भी देखिए जाली दिखाती हूँ, ये देखिए यहाँ से बाहर से ही कितनी जाली इसकी दिख रही है केक की। बहुत ही स्पॉन्जी केक बना है, बिल्कुल एकदम soft. लेकिन क्या है, फ्लेवर इतना बढ़िया आता है, ये फ्रूटी हम डाल देते हैं और बच्चों का तो ये मोस्ट फेवरेट केक हो जाता है। आपने मावा केक मेरा देखिए पीछे मैंने मावा केक भी डाला है दूध का, तो मैंने रबड़ी का पराठा, काफ़ी चीज़ें डाली हुई हैं। तो ये मेरा एक, मैं इसमें ऐसे करती हूँ, तो मैंने कहा आपसे शेयर करती हूँ कि इसमें मैं थोड़ी सी फ्रूटी डाल देती हूँ, मैंगो केक में जूस डाल देती हूँ। मैंगो फ्रूटी नहीं होती तो मैंगो जूस मुझे मिल जाता है, तो मैं मैंगो जूस भी इसमें डाल देती हूँ, तो बहुत ही लाजवाब ये बन जाता है। ऐसे धीरे धीरे करके आप इसको इसमें पोर कर दीजिए, बस ज़्यादा नहीं करने की ज़रूरत है। अभी मैं इसको आपको पाँच सात मिनट ऐसे ही रखकर फिर आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, अब मैं इसको कट करके आपको दिखाती हूँ केक को। बहुत ही स्पॉन्जी और बहुत ही बढ़िया ये केक लगता है खाने में। और जब हम इसमें फ्रूटी या मैंगो जूस डाल ऐड कर देते हैं तो ये बहुत ही बढ़िया लगता है। और इसमें आप, मैंने तो नहीं किया है क्योंकि मेरे अभी मेरे को इतना वो बनाया था मैंने पहले, तो उसमें मैंने मैंगो के पीस, पीसेस डाल दिए थे, इसमें नहीं डाले हैं। तो आप इसमें मैंगो के पीसेस भी डाल सकते हैं बीच बीच में, तो वो बहुत ही बढ़िया लगता है। ये देखिए, मैं आपको एक पीस उठा के दिखा रही हूँ। आप इसमें देखिए, इसका स्पॉन्जीनेस आपको दिखाती हूँ, आपको इसमें दिखाती हूँ। इसमें कितने देखिए बढ़िया एकदम केक में आप छेद देख सकते हैं। ये देखिए कितना स्पॉन्जी केक है, ये देखिए, और कितना moist, ये देखिए कितना, ये देखिए आप कितना soft स्पॉन्जी और इतना moist है ये, और इससे फ्रूटी से इतना moist हो जाता है, इतना बढ़िया हो जाता है कि आपको लगेगा ही नहीं कि आपने ये केक घर में बनाया है और इतना लाजवाब केक बनाया है आपने।
तो फ्रेंड्स, आप ज़रूर बनाइए ये केक और बताइए मुझे कि आपका अनुभव कैसा रहा। ये देखिए इतना अच्छा लगता है ये केक और बच्चे तो दीवाने हो जाते हैं, बच्चे क्या बड़े क्या। मेरी मदर को तो इतना अच्छा लगता था ये केक। आजकल तो वो बीमार हैं तो वो इतना नहीं हर चीज़ को खा पाती हैं। ये देखिए कितना बढ़िया है केक, एक एक पीस आप देखिए पूरा अंदर एक सा सिका है और बहुत ही बढ़िया ये केक बना है। तो फ्रेंड्स, मैं आशा करती हूँ आपको अच्छा लगा होगा। मेरे चैनल पर आते रहिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करिए। आपको नोटिफिकेशंस आते रहेंगे। आते रहिए, मेरा हौसला बढ़ाते रहिए। मुझे बहुत अच्छा लगता है मैं अपनी रेसिपीज़ आपसे शेयर करती हूँ, बनाती हूँ और आप ज़रूर बताइए कि आपको कैसा लगा। Anoothie में विज़िट करने के लिए thank you so much friends, thanks a lot.